गाजर खाना अक्सर बच्चों को पसंद नहीं है, लेकिन अगर आप हलवा बनाकर उनको दें तो वो ज़रूर खाएँगे। तो आप भी gajar ka halwa ठंडियों में एक बार तो ज़रूर बनाइएगा और थोड़े बहुत टिप्स और ट्रिक्स को अगर फॉलो करेंगे ना तो आपका gajar ka halwa बहुत ही टेस्टी और यमी बन के निकलेगा। तो मैंने भी सोचा क्यों ना आज gajar ka halwa बनाया जाए और अगर बना ही रही हूँ तो आप लोग के साथ भी इसको शेयर किया जाए। तो सबसे पहले तो मैं ये भगवान को भोग लगाऊँगी, उसके बाद ही हम इसको ग्रहण करेंगे। तो चलिए देखते हैं gajar ka halwa बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए और कैसे मैंने बनाया है। तो ये है दो के जी गाजर, तो मैं दो के जी से नहीं बनाऊंगी, एक से डेढ़ के जी का ही बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इसको चाकू से अच्छे से काट लूँगी। मैं अभी नहीं धो रही हूँ इसको, अभी मैं ऊपर का जो हिस्सा है उसको काट लूँगी और पीलर की सहायता से अच्छे से मैं पील कर लूँगी। सभी को अच्छे से पील करने के बाद हम इसको धो लेंगे, फिर ही हम इसको कद्दूकस करेंगे। देखिए गाजर में बहुत ज़्यादा विटामिन ए पाया जाता है, इसीलिए विटामिन ए की डेफिशिएंसी से जो भी बीमारियां होती हैं आँखों को लेकर, जैसे ड्राई आई होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, तो ये हमको नहीं होगा अगर हम नियमित इसका सेवन करेंगे। इसका जूस भी पी सकते हैं, मैंने जूस का recipe भी अपने चैनल में दिया हुआ है, ए बी सी जूस, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है, स्किन हेल्थ के लिए अच्छा है, इम्यूनिटी को हेल्प करता है, हार्ट के लिए अच्छा है, ये डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, डायबिटीज़ भी मेंटेन करता है और ये हमारे बोन्स के लिए भी बहुत अच्छा है। देखिए गुण बताते बताते ही यहाँ पर मेरा डेढ़ के जी करीब गाजर मैंने कद्दूकस कर लिया। हालांकि मेरे को पाँच मिनट नहीं लगे, काफ़ी टाइम लगा इसको पूरा कद्दूकस करने के लिए। दो के जी मैंने नहीं किया है, एक से डेढ़ के जी करीब मैंने कद्दूकस किया है। अब मैंने ये कढ़ाई ले लिया है, ये बर्जनर का कढ़ाई है, इसका भी मैंने रिव्यू दिया हुआ है, इसका एक वीडियो बनाकर मैंने चैनल में अपलोड किया हुआ है, आप देख सकते हैं। थोड़ा ये हैवी बॉटम कढ़ाई है, तो आपके पास जो भी हैवी बॉटम वाला बर्तन है ना कढ़ाई, उसी को आप यूज़ कीजिएगा, नहीं तो क्या होता है ना गाजर नीचे से जल जाएगा। तो ये मैंने कढ़ाई ले लिया, इसके बाद मैंने इसमें घी डाल दिया। तो डेढ़ के जी गाजर है तो थोड़ा घी तो डालना ही है हमको अच्छे से। दो कड़ची भर के मैंने घी डाल दिया है और इसमें मैं गाजर डाल दूँगी और डालने के बाद इसको मैं कम से कम आधे घंटे तक इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। इसका मतलब मॉइस्चर ख़त्म हो जाए उतने देर तक मैं इसको फ्राई करूँगी। और अभी ठंडियों का मौसम है, अभी देखिए कितना सस्ता हो जाता है गाजर, दस रुपये के जी हो जाता है। लेकिन बात दस रुपये की नहीं है, बात ये है कि गाजर को कद्दूकस करना सबसे बड़ा सब लोग को बोरिंग काम लगता है। दूसरा gajar ka halwa बनाना मतलब काफ़ी देर लग जाता है, तो मुझे भी कम से कम ढाई तीन घंटे लग गए थे इसको बनाने के लिए। तो बहुत लोग तो खोया डाल देते हैं, तो मैंने तो अभी मेरे पास खोया नहीं था, तो मैंने क्या किया, ये एक लीटर दूध मैंने डाल दिया और ये है कम से कम और आधा लीटर, तो टोटल हो गया डेढ़ लीटर। तो डेढ़ के जी में मैंने डेढ़ लीटर दूध इसको मैं अभी गैस पे चढ़ा दूँगी और उसको थोड़ा सूखने के लिए छोड़ दूँगी। तो वहाँ दूध सूखता रहेगा दूसरे गैस पे और यहाँ पर मैं इसको अच्छे से गाजर को फ्राई करती रहूँगी। तो कम से कम मैंने आधे घंटे तक गाजर को अच्छे से चलाया है। आप देख सकते हैं इसका थोड़ा कलर भी बदल गया है फ्राई करते करते। अब मैं क्या करूँगी, दूध को इसमें डाल दूँगी। आप चाहे तो दूसरे कढ़ाई में दूध को डाल के उसको खोया बना सकते हैं, मतलब उसको कम से कम एक घंटे तक आपको चलाना पड़ेगा। तो दूध जब सूख जाएगा ना तो वो खोया बन जाता है।
तो उसको भी आप डाल सकते हैं, तो उसमें आपको यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो मैंने तो अब दूध डाल दिया इसमें, डालने के बाद अब इसको मैं गैस का फ्लेम को कम करके रख दूँगी और अपना काम करते रहिए आप, क्योंकि इसको बहुत टाइम लगने वाला है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि गैस का फ्लेम मैंने कम कर दिया था और मैं दूसरा काम करने लग गई। तो अभी इसको बीच-बीच में आपको चेक करते रहना है, नहीं तो ये नीचे से लगने का भी चांसेस रहता है। हालांकि ये बिल्कुल नहीं लगा क्योंकि जो कढ़ाई मैंने यूज़ किया है ना, ये मोटे तले का है। देखिए अभी बनाते बनाते दूध सूखते सूखते कम से कम दो घंटा हो गया था। एक तो गाजर का पानी और ये डेढ़ लीटर दूध, जो स्लोली जो बनता है ना धीरे धीरे उसका टेस्ट ही अलग होता है। तो अभी मैंने ये अलग से निकाल लिया क्योंकि आ, सब चीनी नहीं खाते हैं, जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनको मैं चीनी नहीं दे सकती हूँ। तो घर में अगर किसी को डायबिटीज़ है तो आप अलग से निकाल कर उसमें आप शुगर फ्री डालकर बना लीजिएगा। तो यहाँ मैंने देखिए पाउडर करके रखा था शुगर, क्योंकि मैंने केक बनाया था दो दिन पहले ही, कस्टर्ड केक बनाया था, उसके लिए मैंने चीनी को पाउडर करके रखा हुआ था। तो आप चीनी ऐसी नॉर्मल भी डाल सकते हैं और मीठा अपने हिसाब से डालिए, कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है। तो चीनी डालने के बाद वापस ये थोड़ा पानी रिलीज़ करेगा। थोड़ा सा मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया, इससे बड़ा अच्छा खुशबू आता है। और अभी मैंने डाल दिया थोड़े से किशमिश। तो किशमिश क्या होगा ना, फूल जाएंगे, इसके पानी से ही फूल जाएंगे। और नारियल का जो सूखा नारियल है ना, इसको आप मिक्सी में चला लीजिएगा, इससे जो हलवे का टेस्ट ना नेक्स्ट लेवल का हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। तो ना थोड़ा ज़्यादा सा लेकर सूखा नारियल ले लीजिएगा, उसको मिक्सी में अच्छे से चला लीजिएगा। चलाने के बाद इसको इसमें डाल दीजिएगा। तो चीनी थोड़ा सा मुझे कम लगा था तो मैंने वापस थोड़ा सा चीनी डाल दिया। तो वैसे ही मैं बोल रही हूँ, कोई कम चीनी खाता है कोई ज़्यादा खाता है, तो आप अपने स्वाद अनुसार ही दीजिएगा। अभी लास्ट का टाइम था ना, तो मैंने गैस का फ्लेम ज़्यादा कर दिया और इसको अच्छे से मैं चला लूँगी। तो ये ऑलमोस्ट डन था, ये बन चुका था। तो अभी हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स जितने भी आपके पास है, जो आपने डालना चाहे ना, उसके ऊपर से आप डाल दीजिएगा और इसको सर्व कीजिए। और बाकी को आप रख दीजिए, थोड़ा-थोड़ा डेली खाइएगा इसको। और ये देखिए gajar ka halwa बनकर बिल्कुल रेडी था। सबसे पहले मैं भगवान को भोग लगाऊंगी, फिर ही हम इसको खाएंगे। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा और अपने घर में इसको ज़रूर बनाइए, अपने घर वालों को खिलाइए और अपना फीडबैक मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मुझे लिख कर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। So thanks for watching my video.